मित्रों हमारे बीच भारती जनता पार्टी की राष्टी प्रवक्ता संभीत पात्रा जी उपस्थी थे और वो आज की प्रेस कॉन्फेस को संभधित करेंगे साथ में बाजपा की राष्टी प्रवक्ता नुपूर शर्मा जी भी यहां उपस्ती में तो मैं पातर साब से अनलोद करूँगा कि वो जो है प्रेस कॉंट है केके शर्मा जी धन्यवाद मेरी बहन नुपूर शर्मा जी राष्टी प्रवक्ता भारते जन्ता पार्टी बंदुगर्ण आप जानते हैं कि जहां तक किसानों का विशय है, उस विशय पर लोकतांत्रिक तरीके से और सारवजनिक तरीके से आप सब इस विशय को जानते हैं कि भारत की सरकार किसानों के विशय को सुन रही है, उस विशय को लेकर आगे बढ़ रही है. मैं आज आरंब में ही कह दूं कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार और स्वेंग मोदी जी जो की मुख्य सेवक है हिंदुस्तान को वो किसानों को अन्नदाता और भगवान मानते हैं अन्नदाता और भगवान है तभी हिंदुस्तान है और मैं पहले तो अपने प्रेस कॉंफरेंस में तमाम किसान बंदूओं को जम्मु कश्मीर से कन्या कुमारी थे तक अटक से कटक तक सभी को चरण सपर्श करके नमशकार क पहले किसानमंत्री आदर्निया तोमर जी ने भी बहुत महत्तोपूर अनाउंस्मेंट्स किया है तिकिस प्रकार 25 तारिक को सुशाशन दीवस के अवसर पर लगभग 18,000 करोड रुपए 9 करोड जो किसान बंदू हैं उनके अकाउंट तक पहुँचेंगे आज हमने यह भी देखा है कि बहुत सारे किसान संगठन भारती जंता पार्टी की सरकार ने जो तीन बिल वो लेके आई है उसके समर्थन पे वो उतरी है किसान मंत्री को उन्होंने भेट भी किया है और धन्यवाद दिया है मोदी जी को इन तीन बिलों के लिए हाँ कुछ किस संगठन ऐसे जरूर हैं जो आंदोलन कर रहे हैं उनका अधिकार भी है एक लोकतांत्रीक देश है सरकार उनसे बातचीत कर रहे हैं मगर यह उचित होगा हमारे पक्ष में कि कुछ अवांचित वामपंथी दल जिस प्रकार से किसानों के कंधों पर बंदूक रखके अपनी रा बेनिफिट्स वी अस रिस्पॉंसिबल पॉलिटिकल पाटी शुड एक्सपोज दीज लेफिस्ट फोर्स इस लेफिस्ट पाटीज इस लेफिस्ट पाटीज अजवेल बंदुगन जहां तक यह वामपंथ और लेफ्ट का सवाल है यह कॉम्यूनिस्ट पाटी से दोगला हि हिपोक्रसी इस दाई नेम जहां तक कॉम्यूनिस्ट का सवाल है और इन्होंने दोगलेपन में जिस प्रकार से सारे सीमाओं को लांग दिया है आज मैं वो फैरिस्ट आपके सामने रखूंगा किस प्रकार इन वामपंथियों ने भिन भिन संस्थाएं और उनकी सरकारों न किसानों के ऊपर कई अत्याचार किये हैं ये बात अलग है कि आज वो दिखावा कुछ और कर रहे हैं तीन मुख्या ऐसे राज्ये रहे हैं जहां या तो वर्तमान में या विगत सालों में वामपंथ की सरकार रही है केरल में वर्तमान में भी है इससे पहले त्रिपूरा मे लगबग 25 वर्षों तक और कलकत्ता अर्थात वेस्ट बिंगॉल में कलकत्ता से जहां से कम्यूनिस पार्टी रूल करती थी वहां भी बहुत दिर्ग समय तक बहुत लंबे समय तक वामपंथियों का सत्ता रहा है एक एक करके एक एक राजियों में किस प्रकार से वामपंथियों ने किसानों को ठगा है आज उसके कच्चे चिठे को हम खोलेंगे और कुछ ऐसे किसान संगठन जो किसानों के कंधे पर रखकर राजनेतिक बंदुग चलाने की कोशिश कर रहे हैं उसका भी खुलासा करेंगे पहले हम केरल की तरफ चलते हैं बंदुगण आप देख रहे हैं कि जो स्कैम टेंटेड केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन वो इस पूरे विशय को लेकर सुप्रीम कोट तक जाने की चेश्टा कर रहे थे मगर पिनरई विजयन जी को ये उत्तर देना चाहिए और तमाम जो लेफ्टिस्ट लोग हैं उनको ये उत्तर देना चाहिए कि आखिर क्या कारण है जो केरल गड़ है वामपंथ का वहाँ पर APMC की मंडी ही नहीं है No APMC Law in केरला केरला में APMC का कानून नहीं है और आप इन वामपंथियों को देखिए इनके दोगलेपन को देखिए ये पूरे हिंदुस्तान में APMC कानून को लेकर एक भ्रमजाल फैनाने की कोशिश कर रहे हैं जहां मोदी जी APMC को सशक्त बनाने की कोशिश कर रहे हैं मंडी को रिफॉर्म कर रहे हैं एक option दिया है मंडी से बाहर का किन्तु मंडी बंद नहीं हो रही है वहीं जहां मंडी नहीं है जहां APMC कानून नहीं है वह राज्ये इस पर दोगलापन कर रहा है इसका जवाब the scam tainted minister chief minister of Kerala Mr. Pinarai Vijayan should come forth with he should give बंदुगन APMC में जहां तक केरला का सवाल है और कोई APMC कानून नहीं है आप जानते हैं वहां किस प्रकार से खरीद बिकरी होती रही है वहां पर जो major channel है किसान के उत्पात के खरीद बिकरी के लिए ये जो major channel है वो private channels है केरल की सरकार ने private channels की हातों में ये काम दिया हुआ है और जब ह इस पर जरूर दृष्टी डालिये और इस पर रिपोर्ट भी करिये कि दरसल private entities के नाम पर they are the goons of the left wing जो वहां के गुंडे हैं जो वहां के बदमाश हैं उगाई करने का एक तरीका left की सरकार ने केरल में बना रखा है और इसके माध्यम से किसानों के उपर घोर अत्याचार किया जा रहा है किसान के पीछे आज खड़े होकर left राजनिती करने की कोशिश कर रही है मैं आज केरल की सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूँ मोदी जी ने ये जो कानून बनाया है ये जो reform किया है उसमें एक बहुत महत्वपुन बिंदू है कि तीन दिनों के अंदर जो भी transaction होता है उसका payment किसान को तीन दिनों के अंदर करना होगा अगर तीन दिनों के अंदर payment नहीं होता है तो किसान कोट जा सकता है और जो करार कर करता है उसको स्यू कर सकता है उसके खिलाफ केस कर सकता है क्या केरल की सरकार इसके खिलाफ है क्योंकि जो प्राइवेट एंटिटीज हैं जो खरीद विकरी केरल में करती हैं उनके उपर तो इस प्रकार का कोई कानून नहीं है उनको जब मंता पेमेंट करते हैं सालों तक पेम के अंदर उसकी payment हो जानी चाहिए केरल सरकार इस कानून को क्यों रद करवाना चाहती है और क्यों ऐसा चाहती है कि उनके जो court-unquote उनके कारे करता है जो private entities के रूप में products खरीद रहे हैं उनको बढ़ावा मिले इस पर जवाब दे केरल में मंडी को विपान्नी कहते है आप आज जाके देखिए यह जो विपान्नी होते हैं जहां पर यह private entity खरीद विक्री करते हैं कि इसकी control in विपान्नी पर है आपको मालूम पड़ेगा पूरी तरह से उनके खु पचीस वर्षों तक 1993 से 2018 तक अभी 2018 तक त्रिपूरा में वामपंथ की सरकार रही है और मुझे बोलते हुए खेद हो रहा है दुख हो रहा है and just look at the dire hypocrisy of the left parties आपको जानके आश्चरी होगा कि त्रिपूरा में इन 25 वर्षों तक कोई भी MSP नहीं था minimum support price की आज हम बात कर रहे हैं कि त्रिपूरा एक मात्र ऐसा राज्य था 25 वर्षों तक वामपंथ के अंतरगत त्रिपूरा एक मात्र राज्य था जहां पर MSP लागू नहीं होती थी नियूंतम समर्थन मुल्य किसान को नहीं दिया जाता था और आज ये तमाम वामपंथी लीडर press conferences कर रहे हैं ये किसान के हितेसी बने हुएं पच्चीस वर्षों तक आप त्रिपूरा के किसान को लूटते रहे और ये तो शुकर है कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार जब 2018 में त्रिपूरा में आई तो सबसे पहला काम जो भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने त्रिपूरा में किया वो है procurement of paddy किस प्रकार से जो धान है धान की procurement में मैं आपको बता दू 48,716 metric ton ये procurement किया धान का 27,735 किसानों से और जो कुल कर्चिस में हुआ वो 86,65 करोड रुपिया का ये BJP की सरकार जब सरकार में आई त्रिपूरा में तो पहला काम ये BJP की सरकार ने किया और तो और त्रिपूरा में higher milling charge होने के बावजूद जो additional expense बियर करना पड़ता है ये भी भारतिय जनतापाटी की सरकार ने त्रिपूरा में बियर किया जो की लगभग 6 करोड रुपए का था जो किसान पहले त्रिपूरा में वामपंत के अंतरगत अपने चावल को 10 से 12 रुपए परति केजी बेचता था वही अब भाजपा के साशन में 18.5 रुपिया परति केजी बेच रहा है तो आप बताईए कल्यान किसके युग में हो रहा है वामपंत के युग में कल्यान हुआ था या हमारी युग में हो रहा है आपको जानके आष्चरिय होगा जब वामपंत का सत्ता केरल में था तो लगभग 2017-18 में जो agricultural growth rate था त्रिपूरा में वो 6.4 प्रतिशद था अब भारती जंता पार्टी की सत्तात्री पूरा में है two consecutive years 2018-19 और वर्तमान का 2019-20 इसमें आपको जानके खुशी होगी कि agricultural growth rate 13.5 percentage है जहां जहां वामपंत रहा है वहां वहां किसानी डूबी है वहां वहां किसान परत्याचार हुआ है और जब जब भाजपा आई है किसान wherever there is left there is nothing left of economy ये बिल्कुल सही है जहां भी left होती है वहां economy की वहां किसानों का कुछ भी बच्चता नहीं है सब कुछ समाप तो हो जाता है बंदुगण मैंने कहा तीन राज्य हमने केरल की गाथा सुनी हमने त्रिपूरा में वामपंत की लूट की कहानी सुनी अब जो तीस किसरा राज्य है महत्पून राज्य है वो है बंगाल का बंगाल में आप जानते हैं left और left के बाद त्रिनमूर का साशन किस प्रकार से किसानों के लिए घातक रहा है देखिए left के समय जो APMC Act left ने बनाया था बंगाल में वो केवल और केवल पैसा उगाने के लिए बनाया ग देखिए वैसे उन्होंने नकली टोल गेट बनाया हुआ था जिसका नाम नाका बंगडी कहा जाता है नाका बंगडी करके वहां टोला चार्ज जिसके विशह में अभी आधरनिया मिच्शा जी ने और आधरनिया जगत प्रकाश नडड़ा जी ने बताया वही पधति अभी टीमसी की सरकार और उससे पहले लेफ्ट ने किया हुआ है। बंगाल में एक खासियत है। वहां के मौसम के कारण वहां आलू का उत्पाद बहुत अधीक है। और ये आलू के उत्पाद के कारण जो प्राइवेट कॉंट्रेक्ट फार्मिंग होती है। करके पेपसी की लेज और अंकल चिप्स के लिए उसका अधिकांस जो उत्पाद होता है। और जो करार हुआ है वो बंगाल में हुआ है। लगबग 11,000 ऐसे किसान हैं जिन्होंने ये करार किया हुआ है। और ये जो पूरा बिजनेस है वहाँ पोटैटोज का और एक कमपनी को लेकर वो लगबग 9,500 करोड का है। तो आपने जब ये कॉंट्रेक्ट फार्मिंग किया तो वामपंत के समय में किया था ये। उस समय ये ठीक था। हमने जब कॉंट्रेक्ट फार्मिंग की बात की तो वामपंत को ये प्राइवेट एंटीटी के हाथ में किसानों को बेजने के तरह लगता है। अमेंदमेंट करके जो MNCs हैं उनको और ये जो प्राइवेट एंटीटीज हैं इनको उन्होंने एंट्री दी थी फ्री मार्केट में। तो ये जो क्म्यूनिस्ट एच कह हों हैं कि प्राइवेट एंटीटी नहीं घुसना चाहिए ये इनकी unintended को दर्शाता है। और आश्चरी की बात है, यह जो amendment आपने APMC कानून में किया था 2009 में, उस समय आपने कोई प्रावधान नहीं रखा था कि stipulated time period के अंदर payment होना चाहिए, हमने जो central कानून रखा है, उसमें हमने यही करार का clause रखा है, प्लस हमने add किया है कि 3 दिनों के अंदर payment हो जाना चाहिए इसमें आपत्ती क्यों है, अगर potato growers को जो आलू उत्पाद खें, उनको 3 दिनों के अंदर उनकी payment मिल जाएगा, उनकी भुकतान हो जाएगी, उनका जीवन सुधर जाएगा, तो आपको क्या परिशानी है, मंदुगन, बंगाल में अभी की परिस्थिती तो आप जानते ही है आज ममता जी के कुछ जो कारे करता हैं, वे किसानों से मिलने गए थे, किन्तु PM किसान निधी, अभी 18,000 करोड रुपे, प्रधान मंत्री मोदी जी रिलीज करेंगे, डारेक्ली 9 करोड फार्मर्स के अकाउंट में जाएगा, DBT के माध्यम से, मगर PM किसान निधी को लेकर, जिस प्रकार की राजनीती मुहमता बेनर जी कर रही है, वो कह रही है, पैसा डारेक्ली मत भेजी, आप पैसा हमें दे दीजी, हमारे ट्रेजरी में दे दीजी, अब मैं बाटूंगी किसको बाटना है, किसको नहीं बाटना है, मतलब आप एक election fund create करना चाहते हैं, जहां तक बंगाल का सवाल है, यह कहना आतीशोक्ती नहीं होगा, कि Bengal has only traveled from the frying pan to the fire, पहने frying pan के उपर थी, कम्यूनिस्ट सरकार, और अब वो आग में आके गिर चुकी है, त्रिनमूल कॉंग्रेस के अंतरगत, जहां तक वाम पंतियों के कुछ organizations को expose करने की बात है, मैं दो विशियों क को यहां रखोंगा, एक newspaper article लेकर आया हूँ मैं, एक बहुत ही प्रचलित और प्रसिद्ध newspaper है, अंग्रेजी डेली है यह, मैं नाम नहीं लूँगा, मगर आप देख लीजिएगा, उसका heading है, अभी 13 December को यह article छपा था, इसी माह में, changed list, how protesting farmers shifted demands in the space of a month, पहली बात में कावियाट के साथ बोल दू, मैं farmers के उपर attack नहीं कर रहा हूँ, वो हमारे अनदाता है, वो हमारे भगवान है, मैं कुछ संगठनों पर यहां प्रश्न उठाने वाला हूँ, देखिए इस article में, उस अंग्रेजी डेली ने एक बहुत महत्त चिठ्थी दिखाया है, 13 November 2020 को एक चिठ्थी तोमर जी को दी गई, जो की demand था, छे demands रखे गए थे, एक किसान organization द्वारा, उसका चट्वा demand क्या था, वो मैं पढ़ देता हूँ, withdraw all cases against the farmer leaders all over India, intellectuals, poets, lawyers, writers, and human and democratic right activists, those who have been jailed in false cases should be released, तो ये छट्वा जो demand था, पांच demand तो चलिए किसान से संबंदित है, मगर जो छट्वा demand है, poet को release कर दीजिए, कौन है ये poet, कौन सा किसान poet है, जिसको भारती जन्ता पाटी में, जेल में रखा है, कौन है, आप याद करिए, नौ तारीक को human rights day पर कुछ posters आये थे, उमर खालीद को रिहा करो, सरजिल इमाम के बक्ष में, कौन है ये poet, मैं आज खुल के बताता हूँ, कौन है ये poet, मैं नाम तो नहीं लूँगा, मगर ऐसी भी एक organization है, जिसके जो founders है, मैं उन founders के कुछ के नाम लेता हूँ, एक ऐसी organization है, जिसके founder ने PDFI, अर्थात People's Democratic Front of India बनाया था, ये PDFI क्या है, ये PDFI, एक माविस्ट संस्था है, जिसको 2009 में Congress Party ने UAPA के अंतरगत, ये आतंकवाद से समलित है, ऐसा कहके Congress ने ban किया था, हमने ban नहीं किया था, Congress ने ban किया था, इसके बहुत सारे founders हैं, कुछ founders में से वारावारा राओ, मेधा पाटकर, SAR गिलानी ये भी सामिल हैं, और आज वो organization active है, तो आप खुद बताईए, अगर ऐसे लोग हैं, जो वामपंथी विचार धारा को आगे बढ़ाने के लिए, पोएट को release कर दो, कौन है पोएट, हम भी जानते हैं, इतने मुर्ख तो हम नहीं हैं, वारा वारा राओ को release करवाना आप चाहते हैं, ये वारा वारा राओ को हमने जेल में डाला है, कोट के माध्यम से वो जेल गए हैं, अपनी करणी के कारण जेल गए हैं, इसलिए किसान उसका तो दाइत्व है, उसका अधिकार है, कि वो अपने लिए एक लोकतांत्रिक देश में बिलकुल संगर्च कर सकता है, और सरकार बाचीत भी कर रही है, आगे भी करेगी, किन्तु हम सब को सावधान रहना है, कि कुछ ऐसे अवांचित तत्व और खास करके वामपंथी तत्व, जो किसानों के बीच, किसान बनके घ बुजगाएं, उनसे देश को सावधान रहने की अवशकता है, वरना वो अपने एजन्डे को चलाएंगे और किसान के जो मुख्य बिंदू हैं, उसे भटकाएंगे, बहुत-बहुत धन्यवाद बंदूगर्ण, आप कोई सवाल हो तो जरूर पूछें जब गोवा से आ गए हैं, क्या, लास्ट जब सुना साथ गोवा में थे का, ठीक है, मिलने दीजिए, मगर राहुल गांदी जी को आप बताईए पूरा, कि राहुल जी आपने जो मैनिफेस्टो 2019 का है, आपने क्यों नहीं पढ़ा है, अपना ही मैनिफेस्टो नहीं पढ़ इसको हटा देंगे, पूरी दर से हटा देंगे कह रहे थे, आप याद करिए कि इस प्रकार 2019 के चुनाव से पहले, उन्होंने अपने राज्यों में जो फल होते हैं, जो परिशेबल प्रोड़क्ट्स होते हैं, जो शबजिया होती हैं, उसको APMC कानून से, APMC Act से, उसके दा This is a law of dark ages, और हम इसको repeal कर देंगे, इसको हटा देंगे, आज अरे उनी के समय याद करिये, इन सभी लोगोंने recommendation दिया था, यह जो Chief Ministers का working group बना था, जिसमें भुपेंदर हुड़ा जी उसके अध्यक्ष थे, उन्होंने खुद यह recommendation दिया था, सरत पवार जी कृसी मंत्री थे उनके समय, सरत पवार जी ने चिट्थी लिखा था, आप लोगोंने वो चिट्थी दिखाया 2010 का, 2011 का, जहां तमाम मुख्य मंत्रियों को सरत पवार जी ने चिट्थी लिखकर, यह कहा था कि अब private entities को enter करने दीजिए, market को खोलिए, उसे liberalize करिए, तो यह राहूल आदी को देश में कोई सीरियसली लेता नहीं है, पहले आप उनको बोलिए, वो बिल पढ़े है, जहां तक मुहमता बिल जी जी का सवाल है, वो तो 3M लेकर आई थी, मा माटी मानूश, अब वो 3T बन गई है, तुष्टिकरण, तोलाबाजी और जो वहां पर बहुत लड़ाई हो रही हमारे कारेकरताओं को मरा जा रहा है, तो यह जो तुष्टिकरण की राजनीती है, इससे कुछ नहीं होने वाला है, मौमता बिल जी जी पहले भी मदरसा को favor कर रही थी, उनको पैसे दे रही थी, एक धर्म की विशेश के लिए वो चिंता कर रही थी, अब भी वो वही कर रही है, मगर यह तुष्टिकरण के माध्यम से कुछ नहीं होने वाला है, लोग अब जान चुके है, तो यह हमारी जो बंगाल की यूनिट है, वो इस पर चर्चा करेगी, अभी अब नियूस आपन See, I don't think we need to reply to one Mr. Prashant Kishore.